मशहूर सिंगर neha kakkar पिछले कुछ समय से टेलीविजन की दुनिया से दूर हैं। वो आखिरी बार साल 2022 में इंडियन आइडल शो जज करती हुई नजर आई थी। इसके बाद वो अपने कंसर्ट करती रही हैं। इस बीच rohanpreet singh के साथ उनकी तलाक की खबरों ने खूब तूल पकड़ ली थी। इतना ही नहीं, नेहा के प्रेग्नेंट होने की बात भी सामने आई। ऐसे में खबरें आने लग गई थी कि neha kakkar अब Divorce लेने वाली हैं। जी हाँ, neha kakkar की Divorce की खबरें चारों तरफ फैल गई थी, लेकिन अब neha kakkar ने इन खबरों पर ब्रेक लगा दिया है। उन्होंने सबको जवाब दे दिया है। दरअसल neha kakkar किसी वजह से मेंटली और फिजिकली बहुत कमजोर हो गई थी। इसी वजह से सिंगर ने इससे बाहर आने के लिए कुछ समय का ब्रेक लिया था। वहीं अब नेहा जल्दी ही वापसी करने वाली हैं। इस बात का खुलासा खुद नेहा ने किया है। टाइम्स के मुताबिक नेहा ने बताया, मैं मेंटली और फिजिकली बहुत कमजोर हो गई थी, इसलिए मेरे लिए कुछ समय का ब्रेक लेना बहुत जरूरी हो गया था। मैं ऐसी इंसान हूँ जो किसी भी शो के लिए अपना सब कुछ लगा देती हूँ। मैं ऐसा बहुत समय से कर रही थी, लेकिन ऐसा करना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। मुझे ब्रेक की जरूरत थी, लेकिन अब मैं वापस आ गई हूँ। नेहा ने आगे अपनी प्रेगनेंसी और तलाक की अफवाहों पर रिएक्शन देते हुए कहा, काम न करने की वजह से खबरें आई थीं कि नेहा पति rohanpreet singh से अलग हो रही हैं। वहीं कुछ अफवाहें आई कि सिंगर प्रेग्नेंट भी हैं, इसीलिए काम नहीं कर रही हैं। लेकिन अब नेहा ने इस पर भी चुप्पी तोड़ दी है। सिंगर ने इन अफवाहों पर रिएक्ट करते हुए कहा, जब से मेरी शादी हुई है तब से मेरे बारे में दो अफवाहें आ रही हैं। एक ये कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और दूसरी ये कि मेरा तलाक होने वाला है। ये बहुत बुरा है। लोगों को आपके बारे में गॉसिप करनी है और अपने मन से जो मर्जी वो कहानी बना देनी है, लेकिन मैं ऐसी चीजों पर ज्यादा ध्यान नहीं देती हूँ क्योंकि मुझे पता है कि सच क्या है। कुल मिलाकर नेहा ने ये साफ कर दिया कि वो ना ही प्रेग्नेंट हैं और ना ही Divorce लेने वाली हैं। वेल, इस खबर पर आपकी क्या राय है बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में।